जय माँ अम्बे, जय इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान गजानन, भगवती देवी माँ की कृपा आप सबके ऊपर बरसे। आज बहुत सुंदर दिन है। संकट हरण, संकटों को हरने वाली आज चतुर्थी है। भगवान श्री गणपति का आज के दिन प्रकाट्य हुआ। आज के दिन भगवान श्री गणपति का जन्मदिन है। गणपति महाराज विघ्नों के विनाशक हैं, संकटों को सेकंडों में दूर करने वाले देवता हैं, प्रथम पूजनीय हैं, अग्रणीय हैं। भगवान श्री गजानन की कृपा हर घर में बरसे। आपकी समस्त मनोकामनाएं भगवान श्री गजानन पूर्ण करें। 2023 में हम प्रवेश कर चुके हैं। भगवान श्री गणपति की साधना आराधना के साथ हम सब भगवान से प्रार्थना करें, हे प्रभु, आपकी कृपा से ये जो साल नया लगा है ये हमारा अच्छा व्यतीत हो और हिंदी वर्ष जो चैत्र मास में आ रहा है, हे गजानन, आपकी कृपा से हमारा क्षण क्षण सुंदर हो। आइए पहले आज का हम पंचांग देखते हैं, फिर आगे की हम चर्चा करते हैं। 10 जनवरी सन 2023, दिन मंगलवार, माघ का महीना, कृष्ण पक्ष, संवत दो हज़ार उनासी, तिथि सुबह बारह बजकर के दस मिनट तक तृतीया है, फिर चतुर्थी लग जाएगी, लेकिन संकट चतुर्थी आज ही है। नक्षत्र आठ बजकर के पचास मिनट तक आश्लेषा, उसके उपरांत मघा नक्षत्र। राहु काल तीन से साढ़े चार, दिशा शूल उत्तर दिशा। गजानन त्वरित प्रसन्न होने वाले देवता हैं। आपकी कैसी भी मनोकामना क्यों ना हो, जटिल से जटिल मनोकामना क्यों ना हो, यदि आप हृदय की गहराइयों से भगवान गजानन को पूजते हैं, उनकी सेवा करते हैं, आपकी समस्त कामनाएं पूर्ण होंगी। आज के दिन भगवान श्री गणपति को जो साधक सवा किलो लड्डू अर्पण करके तिलों के लड्डू उनको बांटता है, भगवान गजानन प्रसन्न होते हैं, मोदक प्रिय हैं। आज के दिन 108 दुर्वा भगवान गणपति को चढ़ाना, दुर्वा की माला बना करके गजानन को अर्पण करना अति शुभ श्रेष्ठ रहता है। आज के दिन भगवान श्री गणपति, जिसे हम कहते हैं गणेश अथर्व शीर्ष, गणेश अथर्व शीर्ष के इक्यावन पाठ करना, इकतीस पाठ करना, एक सौ आठ पाठ करना बड़ा शुभ रहता है। पूरा परिवार मिलकर के आज के दिन गजानन की स्तुति करें, गजानन की नाना भांति की वंदनाएं करें, भगवान श्री गणपति की विभिन्न प्रकार के स्तोत्र पढ़े। आज के दिन कहीं भी सिंदूर वाले गणपति हों, उनको सिंदूर चढ़ाया जाए, बहुत अच्छा रहता है। आज के दिन आपके घर में श्वेतार्क हों, उनको गोघृत मिला करके, कामिया सिंदूर मिला करके उनको चोला अर्पण किया जाए और तिलक वगैरह लगा करके, धूप दीप दे करके, पंचोपचार पूजन करके, चाहे उच्छिष्ट गणपति के मंत्र पढ़े जाएं, चाहे साबर मंत्र पढ़े जाएं या कोई भी मंत्र पढ़ा जाए तो भगवान श्री गणपति त्वरित प्रसन्न होते हैं। देखो भैया, मंत्र अपनी जगह है, लेकिन मंत्रों से भी ऊपर है आपकी अपनी मन की आगाध करुणा, आगाध श्रद्धा, वो सबसे बलवान है। ध्यान रखना भाई, कंकर कंकर में शंकर बसते हैं। आप देखें ना, कई बार आपने कैसे उदाहरण सुने होंगे कि मंत्र को ऐसे पढ़ा गया, देव प्रसन्न हो गए। सर्वोपरि है आपकी अपने मन की आस्था। आस्था है तो बंद दरवाजे में रास्ता है। आपके ग्रह कितने भी विपरीत क्यों ना हो जाएं, आपकी कुंडली टोटल विपरीत क्यों ना हो जाए, लेकिन जब गजानन का पहरा आता है, गजानन की कृपा होती है, समस्त कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। गणपति यज्ञ विशाल किए जाते हैं। हर यज्ञ में भगवान श्री गणपति को ध्यान किया जाता है। हर पूजन में भगवान श्री गणपति को सर्वप्रथम पूजा जाता है। हर घर में नींव पत्थर हो, बालक का संस्कार हो, मुंडन संस्कार हो, पुंसवन संस्कार, कोई भी ऐसी चीज़ क्यों ना हो, भगवान गजानन को याद किया जाता है, उनकी आराधना की जाती है। घर की दीवारों में आज के दिन हल्दी का रस और मेहंदी का रस मिला करके और गोबर का रस, तीन चीज़ें मिला करके जो अपने अन्न के भंडार में स्वास्तिक पूरता है, स्वास्तिक बनाना है ना, स्वास्तिक बनाते हैं तो भगवान श्री गणपति उस घर को नहीं छोड़ते। और वैसे भी आपने देखा हो, जब भी हम कोई पूजा पाठ करते हैं, बड़े से बड़ा यज्ञ कराते हैं, क्या कहते हैं, समस्त देवी देवता, जब हम विसर्जन करते हैं, विदाई देते हैं देवी देवताओं को, कि समस्त देवी देवता अपने अपने धाम को पधारें, लेकिन लक्ष्मी गणेश मेरे ही घर में रहें। कहते हैं ना, नहीं कहते तो भैया ध्यान रखना ये बात। अब हमें गणपति की पल पल आवश्यकता है, क्योंकि विघ्न जीवन में आज मुंह खोले खड़े हैं। कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है शायद जिसके जीवन में कोई विघ्न ना हो। और विघ्नों को, विघ्नों का हनन करने वाले, विघ्नों का दमन करने वाले भगवान श्री गणपति बाप्पा मोरिया। तो आज ध्यान रखना, डोंडी राज महाराज की सेवा करना। और जैसे मैंने बताया ना, तीन रस से, अगर आपको गोबर का रस क्या होता है, बस गोबर हल्का सा घोल लें उसमें, और नहीं तो मेहंदी मिल जाती है, हल्दी मिल जाती है, मिल जाती है ना, उसमें थोड़ा गंगा जल मिला लें, मिक्स करके अपने घर में पांच स्वास्तिक जरूर बनाएं। चाहे अपनी किचन में बना लें, लेकिन ध्यान रखें उस किचन में नहीं जहाँ आप और कुछ बनाते हैं, शुद्ध आहार जहाँ बनता है, नहीं तो अपने भंडार गृह में अपने दरवाजे के साइड में आप स्वास्तिक बनाएं आज के दिन और भगवान श्री गणपति का ध्यान करके उनको धूप अर्पण करें, प्रणाम करें, आपके घर में रिद्धि सिद्धि का वास होगा। दरवाजों के दोनों तरफ स्वास्तिक बना दें, इधर भी इधर भी, और एक तरफ रिद्धि सिद्धि, एक तरफ शुभ, एक तरफ लाभ, ऐसा लिख दें। बही खातों पर भी स्वास्तिक बना सकते हैं आज के दिन। रिद्धि सिद्धि लिख सकते हैं, शुभ लाभ लिख सकते हो। आपके घर में कोई पूजा का कक्ष है, वहाँ पे आप स्वास्तिक बना दीजिए दो जगह, और एक शुभ लाभ लिख दीजिए और उनके नीचे रिद्धि सिद्धि लिख दीजिए या साइड में लिख दीजिए, है ना, बहुत अच्छा रहता है। तो कहने का भाव, भगवान श्री गणपति हैं, इनको अपने घर में पधारो, भगवान श्री गणपति की सेवा करो, आपके समस्त संकट दूर होंगे। और आज से आप विशेष प्रकार का अनुष्ठान भी कर सकते हैं। गणपति की प्रतिदिन आज से शुरू करें, चालीस दिन लगातार थर्टी माला करें तो चालीस दिन में सवा लाख मंत्रों का अनुष्ठान हो जाता है। सहज है, साधारण है, आपके अनेकों कामनाओं को पूर्ण करेगा। और गणपति का कोई भी मंत्र जो आप जपते हैं, पढ़ते हैं, उसे करिए। ऐसे संकट विघ्नों के विनाशक के लिए संकट हरण गणपति का है ना कि स्तोत्र, प्रणवम गौरीपुत्रम, बहुत ही अच्छा है ये। इसके ग्यारह पाठ करना आज के दिन, इक्कीस पाठ करना आज के दिन बहुत अच्छा रहता है। तो गणपति की तो बहुत सारी ऐसी वो हैं, आप करिए तो आज का दिन हाथ से न जाने पाए, शाम तक रात्रि तक जितना आपसे हो सके करें। और भैया जिनसे ज़्यादा कुछ नहीं होता, जो जॉब में है, ऑन ड्यूटी हैं या कुछ भी हैं, चलते फिरते श्री गणेशाय नमः, गजाननाय नमः, जो भी आपके मुंह में भगवान गणपति का मंत्र पड़े, नमः जोड़ लें, मंत्र बन गया आपके लिए। श्री गणेशाय नमः, ये तो सबको पता ही है। गंग गणपतये नमः, ये भी सबको पता है। तो चलते फिरते उठते बैठते ऐसा जपिए और आपके ऊपर भगवान गणपति की कृपा बरसेगी। विघ्न विनाशक आपके विघ्नों को जरूर दूर करेंगे। आइए जुड़ें आज की ध्यान साधना में भगवान श्री गणपति से।
ॐ लम्बोदरं परमसुन्दरमेकदन्तं रक्ताम्बरं त्रिनयनं परमं पवित्रम् उद्यद्दिवाकरनिभोज्ज्वलकान्तिकान्तं विघ्नेश्वरं सकलविघ्नहरं नमामि। गणेशं गौरीपुत्रं च गणेशं शिवनन्दनं गणेशं पार्वतीपुत्रं गणनाथ नमोऽस्तु ते।
कवच बना लें, ध्यान करें, गजानन जी का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है।
Sarv Dharam sangam TV channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।